आप लोग को मेरे Channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि ईसाफ बैंक का हम लोग कैसे नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। पिछले वीडियो में मैंने आपको आ, वो मोबाइल बैंकिंग रजिस्ट्रेशन सिखाया तो, तो इस बार उसका नेट बैंकिंग रजिस्ट्रेशन करेंगे। उसके लिए आपको कोई भी ब्राउज़र खोल लेना, मैं गूगल क्रोम खोल लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे इस बैंक का आ, देख सकते हैं ये नाम लिख के और ESAF bank लिख के आपको सर्च करना है। उसके बाद जो भी ये पहला लिंक आएगा इसमें आपको इंटर कर जाना है। यहाँ पे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉगिन दबाना है। उसके बाद लॉगिन में आने के बाद यहाँ पे आपको पर्सनल में क्लिक करके और लॉगिन दबाना है। आप जैसे इस पेज में आइएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यू यूजर साइन अप, इसमें आपको क्लिक करना है। उसके बाद ये आपको क्या क्या आपके पास रहना चाहिए, कस्टमर का मोबाइल नंबर होना चाहिए और अदर डिटेल जितने भी डिटेल ज़रूरी है वो आपको यहाँ होने चाहिए। तो मैं यहाँ सब आपको बताता हूँ। यहाँ पे आपको येस कर लेना है और यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आ, कस्टमर जो इंटर कस्टमर नंबर होता है, मतलब एक कस्टमर आईडी, वो आपको डालना है। यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। यहाँ पे आपका जो एटीएम कार्ड रहेगा उसका डिटेल, यहाँ पे मंथ, यहाँ पे एटीएम कार्ड का एक्सपायर डेट मतलब ईयर, और यहाँ पे कैप्चा है जो। तो मैं इसको फटाफट फिल करके आपके साथ आगे बढ़ता हूँ। मैं इसको तुरंत फिल करके आगे बढ़ता हूँ। तो मैंने पूरा डिटेल अपना फिल कर लिया। अब यहाँ से आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है। कंटिन्यू में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपका एटीएम पिन पूछा जाएगा, तो आपको अपना एटीएम पिन यहाँ पे डाल लेना, जो भी आपका एटीएम पिन है। मैं अपना एटीएम पिन यहाँ पे डाल लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देख रहे हैं ईमेल आईडी रजिस्टर्ड नहीं है, ब्रांच में कर रहा, मतलब कांटेक्ट करना बोल रहा है इसको अपडेट करने के लिए। तो फिलहाल हम लोग मोबाइल में जो ओटीपी आया उसके थ्रू आगे बढ़ेंगे। तो अब मैं यहाँ ओटीपी रिसीव होने के बाद डाल लेता हूँ। तो ओटीपी आ गया, मैं ओटीपी यहाँ पे डाल लेता हूँ, जो भी मेरा ओटीपी आया है। ओटीपी डाल लिया। अब यहाँ पे सबमिट, अगर आपका ओटीपी नहीं रिसीव हुआ तो यहाँ रीजनरेट पर क्लिक कर सकते हैं इतना सेकंड के बाद, लेकिन मेरा आ गया। अब यहाँ पे सबमिट करके नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे आपको अपना यूज़र आईडी क्रिएट करना है, तो मैं यहाँ पे यूज़र आईडी क्रिएट कर लेता हूँ।
और उसके बाद चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करना है। अब देख सकते हैं मेरा जो भी यूज़र आईडी है अवेलेबल। अब यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड क्रिएट करना है, तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। याद रखिए पासवर्ड आप जब भी क्रिएट करते हैं तो आपको कॉम्बिनेशन में बनाना है और स्पेशल करेक्टर डालने हैं, कुछ कैपिटल में डालने हैं और ऐसा मिक्स में बनाना है, नॉर्मल पासवर्ड नहीं बनाना है। और फिर सबमिट पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा नेट बैंकिंग कम्प्लीटली मतलब हो चुका है सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन। अब यहाँ पे लॉगिन करना है तो क्लिक here पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अभी जो यूज़र आईडी आपने बनाया है उस यूज़र आईडी को आपको यहाँ पे डालना है। तो मैं डाल लेता हूँ यूज़र आईडी, ये मेरा यूज़र आईडी मैंने डाल लिया। अब कंटिन्यू टू लॉगिन करना है। इसके बाद जो आपने पासवर्ड बनाया है उसको आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद लॉगिन पे क्लिक करना है। आप अगर पासवर्ड सेव करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेव पे क्लिक कर सकते हैं और आप नहीं चाहते तो इसको छोड़ देना ऐसे ही। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक करना है। आपको फिर से एक ओटीपी प्राप्त होगा तो मैं ओटीपी डाल लेता हूँ। चलिए तो मेरा ओटीपी आ चुका है, अब मैं इसको फिल कर लेता हूँ। ओटीपी फिल करने के बाद अगर आपको ओटीपी ना मिले तो यहाँ पे रिसेंड दबा सकते हैं, इसमें कुछ सेकंड चलते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको येस करना है और उसके बाद सबमिट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मतलब कुछ और करना है तो इसमें आपको कुछ नहीं, नेक्स्ट करना है बस।
ऊपर यहाँ पे लिखा हुआ है select image from any category, तो आपको किसी एक कैटेगरी को सेलेक्ट करके एक इमेज सेलेक्ट करना है। याद रखना आपको मतलब सारे कैटेगरी में जाके इमेज नहीं सेलेक्ट करना, बस सिर्फ एक कैटेगरी में। अगर आप ट्रैवल में चाहते हैं, जैसे मैं ट्रैवल में सेलेक्ट कर चुका हूँ, अगर आपको फ्लावर में बना है तो फ्लावर में जाके कोई एक फ्लावर सेलेक्ट कर लेना है, शॉपिंग में है तो शॉपिंग में, मतलब किसी एक कैटेगरी में जाके आपको अपना एक इमेज सेलेक्ट करना है, उसको ध्यान में और याद भी रखना है। तो इसके बाद अब नेक्स्ट करते हैं।
कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे enter your secret login text, मतलब यहाँ पे आपको एक टेक्स्ट मैसेज डालना, वो इमेज था, आप इमेज के थ्रू भी सिक्योर लॉगिन कर सकते हैं और ये टेक्स्ट है। तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट में मैं दिखा देता हूँ, टेक्स्ट दिखा नहीं देता हूँ, मैं अपना टेक्स्ट डाल लेता हूँ जो भी यहाँ हमको डालना है। तो मैंने टेक्स्ट डाल दिया, अब यहाँ पे सबमिट क्लिक करता हूँ। आप देख सकते हैं मेरा सारे जो क्वेश्चन थे सीक्रेट क्वेश्चन सारे सेट हो चुके हैं। वो इमेज आपको याद रखना है कि लॉगिन के टाइम आपको पूछा जाएगा और कंटिन्यू टू डैशबोर्ड करना है।
अब ये हो गया आपका अकाउंट पूरी तरीके से लॉगिन। यहाँ पे आपका बैलेंस दिख रहा होगा, मैं अभी हाइड कर दिया इस चीज़ को। और उसके बाद आप यहाँ home section, account, fund transfer, my services से जाके बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं। शायद इसमें आप मोबाइल वो ईमेल आईडी भी अपडेट कर सकते हैं, तो उसके लिए आप प्रोफाइल में जाके चेकआउट करें। अभी तो बस मैं आपको रजिस्ट्रेशन के लिए बता रहा था, अगर नेक्स्ट वीडियो में मुझे लगेगा तो ईमेल आईडी कैसे अपडेट करना है मैं वो भी अपडेट कर दूंगा आपको कि ईमेल आईडी आप घर बैठे कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगती है और आपको लगता है कि ये वीडियो आपके काम की है और आपको हर चीज़ में मदद कर रही है, तो हमारे चैनल को ग्रो करने में सपोर्ट करें, हमें Subscribe करें, हमारे वीडियो को शेयर करें ताकि काफ़ी लोगों तक पहुंचे और वीडियो थोड़ा हमें भी बनाने में मोटिवेशन मिले वीडियो को। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब आपको मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।